नमस्कार, Maayeka में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पनीर की एक बहुत ही डिलीशियस और आसानी से बनने वाली रेसिपी kadhai paneer, जो ये रेसिपी ज़्यादातर लोगों को पसंद आती है और बनाना इसका बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें चाहिए होंगे कुछ टमाटर, कैप्सिकम, पनीर और बेसिक मसाले। सबसे पहले हम टमाटर को स्लाइस करेंगे और इसके अंदर से इसका पल्प निकाल के छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इन टमाटरों को हम जब सब्जी स्टर फ्राई करेंगे तब डालेंगे और बाकी के तीन टमाटरों की हम प्यूरी कर लेंगे। अब हम कैप्सिकम को भी स्क्वायर पीसेस में काट लेंगे, जैसे हमने टमाटर काटे हैं। टमाटर, कैप्सिकम और पनीर सबके लगभग हम एक से स्क्वायर काटेंगे और अगर आपको पसंद है तो आप चाहें तो उन्हें फिंगर शेप में भी काट सकते हैं। अब हमारे कैप्सिकम और टमाटर कट के तैयार हैं। अब हम थोड़ा सा अदरक भी जूलियन कट करके डाल लेंगे। अब मैंने 500 ग्राम मलाई पनीर लिया है, इसको भी हम मीडियम थिक पीसेस में स्क्वायर काट लेंगे और आप चाहें तो इसे भी आप फिंगर शेप में काट सकते हैं। अब हम सबसे पहले बनाएंगे कढ़ाई मसाला, जो कि इस रेसिपी में मेन फ्लेवर देता है। और इसके लिए हम दो टेबलस्पून धनिया, एक टेबलस्पून जीरा, वन फोर्थ टी स्पून सौंफ, एक टीस्पून काली मिर्च, इनको ड्राई और दो तीन हम इसमें कश्मीरी मिर्च डाल के भूनेंगे। अगर आपके पास साबुत कश्मीरी मिर्च नहीं है तो बाद में आप पीसने के बाद इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब धीमी आंच पे इन्हें हम खुशबू आने तक रोस्ट करेंगे और फिर उसे दरदरा पीस लेंगे। अब पैन में हम वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो ऑयल की जगह से बटर में भी बना सकते हैं। अब इसमें हम शिमला मिर्च डालकर हल्का सा सौटे करेंगे जिससे कि ये थोड़ी सी पक जाए और फिर इसमें थोड़ा नमक, लाल मिर्च पाउडर डाल के सौटे करेंगे। इससे सब्जी जब बाद में हम डालते हैं तो सब्जियां फीकी नहीं लगती हैं। अब जो हमने मसाला कूटा था वो एक टीस्पून डालेंगे और इन्हें स्टर फ्राई करके निकाल लेंगे। अब ऐसे ही इसमें हम पनीर डालेंगे और उसको भी नमक और मिर्च डाल के थोड़ा सीजन करेंगे, क्योंकि बाद में हम ग्रेवी में सब्जियों को ज़्यादा पकाते नहीं हैं तो इससे थोड़ा सा वो मैरिनेट हो जाती हैं और उसका फ्लेवर काफ़ी एनहेंस हो जाता है। अब थोड़ा कुटा हुआ कढ़ाई मसाला भी डालेंगे और हल्का सा स्टर करके इसे हम निकाल लेंगे।
अब इसमें जो थोड़ा सा ऑयल बचा है उसमें हम टमाटर को डाल के मीडियम हाई पे से स्टर कर लेंगे और इन्हें भी ऐसे ही एक मिनट सौटे करके हम निकाल लेंगे। अब हमारी सब्जियां सौटे होके और सीजन होके तैयार हैं। अब हम इसी पैन में वन फोर्थ कप ऑयल डालेंगे और उसमें एक टीस्पून जीरा, एक तेज़पात और तीन टमाटरों की हमने प्यूरी कर ली है, वो डालेंगे और हल्का सा इसे थोड़ा सा स्टर फ्राई करेंगे। अब इसमें आधा टीस्पून हल्दी, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, एक टेबलस्पून लाल मिर्च। आप चाहें तो कश्मीरी मिर्च डालें या नॉर्मल जो चिली आप यूज़ करते हैं वो भी डाल सकते हैं। अब इसके बाद टेस्ट के हिसाब से नमक डालें। नमक आप थोड़ा संभाल के डालें क्योंकि हमने सब्जियों को जब स्टर फ्राई किया था तो सब्जियों के हिस्से का नमक हमने डाल दिया था, तो अभी इसमें नमक डालना है। और ये जो हमने कढ़ाई मसाला कूटा था वो भी हम ढाई टेबलस्पून के करीब इसमें डालेंगे। अब थोड़ा मिक्स करेंगे और फिर इसे हम ढककर मीडियम हीट पर पकाएंगे जब तक ये मसाले अच्छी तरह हमारे पक जाएं और ऑयल हमारा थोड़ा रिलीज़ होने लगे। इसमें करीब तीन चार मिनट लग जाएंगे। इसे मीडियम टू लो हीट पे आप पकाएं। अब हमारा मसाला पक गया है। इसमें साइड में थोड़ा थोड़ा आप देख रहे होंगे कि तेल भी रिलीज़ होने लगा है। अब इसमें मैंने वन फोर्थ कप दूध डाला है। आप चाहें तो दूध की जगह क्रीम डाल सकते हैं और अगर आप सब्जी में एकदम ड्राई ग्रेवी कर रखना चाहें तो आप क्रीम या दूध दोनों को स्किप कर सकते हैं। अब इसमें मैं कैप्सिकम और टमाटर डाल दिए हैं और साथ में पनीर डाल के मिक्स करेंगे। इन्हें जेंटली मिक्स करें जिससे कि पनीर मैश ना हो जाए। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे मेरी हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिलता रहे। अब सब, अब हम मसाले और सब्जी को हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम भून के क्रश करी हुई एक टीस्पून कसूरी मेथी डालेंगे और जो अदरक के जूलियन हम काट के डालेंगे। इसमें अदरक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो इसलिए आप अदरक को स्किप ना करें। और इसे अब मिक्स करने के बाद ढककर दो तीन मिनट के लिए पकाएंगे जिससे कि इस, इस ग्रेवी का फ्लेवर सारा हमारा सब्जियों में आ जाए। हीट इस टाइम आप मीडियम रखें।
अब इसमें हम एक टेबलस्पून के करीब बटर डालेंगे, पर ये ऑप्शनल है, अगर आप स्किप करना चाहें या आपने सब्जी को ऑयल की जगह घी में बनाया है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। बटर डालने से एक अच्छा टेस्ट और लस्टर आ जाता है सब्जी में। अब हमारी कढ़ाई पनीर की सब्जी बनकर तैयार है। इसे आप पराठा, रोटी, राइस के साथ एंजॉय करें। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल रखें।